हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है हल्की लंबाई में लेकिन एक अच्छी स्क्वायरिश शेप बनाती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह के लोग काफ़ी एनालिटिक तो होते ही हैं, साथ ही साथ एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम बात करें इनकी फिंगर्स की तो आप यहाँ पर देखेंगे फिंगर्स काफ़ी अच्छी लेंथ में है। खास तौर पर इनकी तर्जनी उंगली, यह जो गुरु की फिंगर रहती है अगर अच्छी लंबाई में हो तो ऐसी, ऐसी फिंगर नेटिव को काफ़ी नॉलेजेबल बनाती है। अध्यात्म में ऐसे व्यक्ति की रुचि रहती है और दूसरों को रास्ता दिखाने वाली ऐसे व्यक्ति की पर्सनैलिटी, काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी यह फिंगर इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट और लंबी नजर आए। अगर हम शनि फिंगर की बात करें तो शनि फिंगर लेंथ में काफ़ी अच्छी है, जिसकी वजह से नेटिव मेहनती नेचर का रहेगा। लेकिन शनि फिंगर के ऊपर इस तरह से तिल का बनना अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता, जिसकी वजह से जीवन में उतार चढ़ाव अधिक रहते हैं। किसी भी फिंगर या माउंट के ऊपर अगर तिल बनता है तो उसके कुछ ना कुछ नेगेटिव प्रभाव भी देखने को मिल सकते हैं। शनि फिंगर के ऊपर इस तरह का तिल का चिन्ह बनना नेटिव को ज्वाइंट से जुड़ी दिक्कतें लेटर एज में दे सकता है, हड्डियों से संबंधित रोग होने की संभावना रहती है और जीवन में अप्स एंड डाउन्स का सिलसिला भी ऐसे व्यक्ति के अधिक देखा जा सकता है। ऐसे व्यक्ति को भगवान शनिदेव की पूजा करनी चाहिए ताकि दिक्कतें लाइफ में कम से कम हों। अगर हम सूर्य की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में है। लेंथ में अगर इस फिंगर को देखा जाए तो यह फिंगर आपको इनकी तर्जनी उंगली के इक्वल नजर आएगी। इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर नेटिव को क्रिएटिव नेचर का बनाती है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर भी हमें कुछ एक जहाँ पर मोल का चिन्ह इनके फर्स्ट टॉप फैलेंज के ऊपर बनता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव के यश में कमी रहती है। ऐसे व्यक्ति को बेवजह से डिफेम मिलने की संभावनाएं भी रहती हैं, या अपने से उच्च अधिकारियों से, अपने से ऊपर के ओहदेदार लोगों से भी नेटिव को बना पाने में मुश्किल आती है जब इस तरह से शनि फिंगर, सूर्य फिंगर के ऊपर किसी तरह का मूल नजर आए। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर लो सेट है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर हम एक लाइन यहाँ से ड्रॉ करना शुरू करते हैं तो कुछ इस तरह की यहाँ पर यह एक लाइन बनती हुई जो इनकी फिंगर को काफी नीचे से शुरू होते हुए दर्शा रही है। इस तरह की लो सेट मरकरी फिंगर का होना नेटिव को थोड़ी शाई नेचर दे सकता है, थोड़ी सी हेजिटेशन वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रह सकती है, जबकि यह फिंगर लंबाई में काफी अच्छी है, जिसकी वजह से काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे व्यक्ति के रहते हैं। नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी स्ट्रांग रहता है और ऐसे व्यक्ति की कैलकुलेशंस काफी बेहतर देखी जा सकती हैं। यहाँ पर इन फिंगर्स के बीच में गैप का बनना, जैसे आप सभी फिंगर्स में देख पाएंगे, नेटिव को काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाएगा। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति जिद्दी भी होते हैं, जो थोड़ी रिबेलियन नेचर रहती है, जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव सभी फिंगर्स के बीच में बीच में बनने वाले इस तरह के फेयर गैप्स इंडिकेट करते हैं। बात करते हैं इनके गुरु पर्वत की। आप देखेंगे यह एरिया आपको काफी उभरा हुआ नजर आएगा। बृहस्पति माउंट जिन लोगों का उभरा हो, साथ में बृहस्पति फिंगर भी लंबी हो और थिक हो, ऐसे व्यक्ति ज्ञानवान होते हैं, स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की हल्की आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। इस तरह की रेखाएं अगर गुरु पर्वत के ऊपर मौजूद होती हैं तो नेटिव के एक से अधिक सोर्स ऑफ इनकम रहने की संभावनाएं रहती हैं। आय के एक से अधिक स्रोत ऐसे व्यक्ति के जीवन में जरूर बन जाते हैं। अगर हम देखें इनके शनि पर्वत को तो आपको यहाँ पर यह एरिया हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा और शनि पर्वत का दबना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। इस माउंट के दबने से नेटिव को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ता है। आप देखेंगे शनि रेखा को तो यहाँ पर आपको शनि रेखा में भी कुछ ब्रेक नजर आएगी, कुछ इस तरह की इनकी शनि रेखा जो आप देख पाएंगे। इस तरह की ओवरलैपिंग्स के साथ यह रेखा आगे बढ़ रही है। बीच में इस तरह की ओवरलैपिंग होना, बीच में इस रेखा के ब्रेक आना इंडिकेट करता है कि जीवन में काफी अप्स एंड डाउन्स इनके जरूर रहेंगे। लेकिन यह रेखा आप देखेंगे ऊपर की तरफ चलने वाली काफी स्ट्रांग है। लगभग 40 वर्ष की एज के बाद ऐसा व्यक्ति काफी अच्छी तरक्की पाता है। अगर यह रेखा और लंबी हो जाए तो उससे पहले लगभग 36 की एज से ही नेटिव को स्ट्रांग प्रोग्रेस मिलने लगती है। बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की, तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य का जो एरिया है बिल्कुल फ्लैट है, सूर्य रेखाएं मौजूद हैं जो नेटिव की क्रिएटिविटी को इंडिकेट करती हैं। ऐसे व्यक्ति के भीतर एक से अधिक तरह की प्रतिभाएं रहती हैं जिनके हाथ पर एक से अधिक सूर्य रेखाएं हों, लेकिन थोड़ी फोकस में कमी ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में महसूस करता है। थोड़ी कंफ्यूजन की स्टेट ऐसे व्यक्ति के जीवन में देखने को मिल सकती है। बात करते हैं इनके मरकरी की। काफी अच्छा और उभरा हुआ मरकरी माउंट, यहाँ पर आपको काफी सारी खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। इस तरह की खड़ी रेखाएं मरकरी माउंट के ऊपर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज रहेंगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों को हील करने की समर्था रखते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती है। अंगूठे के ऊपर आप यहाँ पर देखेंगे यव का साइन बनता हुआ। छठी इंद्रिय ऐसे व्यक्ति की सक्रिय रहती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को होता है। यहाँ पर एक क्रॉस बनता हुआ भी आपको नजर आएगा। इस तरह के क्रॉस को मिस्टिक क्रॉस का नाम दिया जाता है। और जिन लोगों के हाथ पर ऐसे चिन्ह हो, जैसे यह यव का चिन्ह, मिस्टिक क्रॉस का चिन्ह और यह तीसरी जो मेडिकल स्टिग्मेटा की रेखाएं हैं, ये चिन्ह हो तो ऐसा व्यक्ति एक बहुत अच्छा सलाहकार बन सकता है, बहुत अच्छा कंसल्टेंट भी बन सकता है। ऐसे व्यक्ति की रुचि ओकल्ट साइंसेस में रहती है, जैसे एस्ट्रोलॉजी है, palmistry है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी जैसी चीजें हैं, इनमें रह सकती है। ऐसी चीजों में से किसी एक विषय को सीख भी सकता है ऐसा नेटिव। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की। आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो हार्ट लाइन है, यहाँ पर एक ब्रांच इस तरफ से निकलती हुई और एक ब्रांच ऊपर की तरफ चलती हुई, और यह एक सेंटर से आपको एक पूरी तरह से बनने वाला ट्राइडेंट का चिन्ह नजर आएगा, जिसे हम त्रिशूल का चिन्ह कहते हैं। ऐसे व्यक्ति जिनके हृदय रेखा के अंत में ऐसा त्रिशूल का चिन्ह बन जाए, भगवान को, भगवान शिव को अति प्रिय होते हैं। ऐसे नेटिव अगर अपने जीवन में भगवान शिव की उपासना करें तो जीवन में बहुत अच्छी तरक्की पाते हैं। और खास तौर पर अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर इस तरह का त्रिशूल का चिन्ह कंप्लीट बन रहा हो, अपने जीवन में ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे, बेईमानी का रास्ता अख्तियार बिल्कुल ना करे, सही काम करता रहे, लोगों की हेल्प करता रहे, अच्छी पर्सनैलिटी बनकर जीवन में रहे, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफी ऊंचाई तक पहुंचता है, काफी धनवान भी बन जाता है और साथ ही साथ समाज में बहुत अच्छा मान सम्मान भी पाता है। आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो लाइन ऑफ हार्ट है इसमें डाउनवर्ड ब्रांचेस नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से कुछ इमोशनल सेटबैक्स मिलने की संभावनाएं रहेंगी। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को लेटर एज में चलकर ब्लड प्रेशर जैसी समस्या हो सकती है और लगभग 45 की एज के बाद ऐसे व्यक्ति को कुछ ना कुछ हृदय से संबंधित दिक्कतें आने की संभावनाएं बढ़ती हैं। ब्लड प्रेशर की समस्या, कोलेस्ट्रॉल जैसी प्रॉब्लम, थायराइड जैसे इश्यूज लेटर एज में चलकर होने की संभावनाएं इस तरह की ब्रांचेस की वजह से बढ़ जाती हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, आप यहाँ पर देखेंगे माइंड लाइन कुछ इस तरह से नीचे की तरफ चलती हुई अच्छी लंबाई में एक ब्रांच निकलकर ऊपर की तरफ, इस तरह का जब फोर्क बनता है तो यह नेटिव को बहुत ही क्लेवर बनाता है। ऐसा फोर्क होने से नेटिव का माइंड बहुत अच्छे से काम करता है। ऐसा फोर्क होने से अगर नेटिव अपनी इस प्रतिभा को किसी न किसी तरह से राइटिंग जैसे काम में लगा दे या कोई आर्टिस्ट बन जाए, अपनी प्रतिभा का अच्छे से इस्तेमाल करे, अपनी इमेजिनेशंस को चैनलाइज कर ले, तब यही फोर्क नेटिव को काफ़ी ऊंचाई तक पहुंचा सकता है। इस तरह का फोर्क होने से नेटिव एक अच्छा राइटर या अच्छा आर्टिस्ट भी बन सकता है। अदरवाइज यह रेखा नीचे की तरफ झुक रही है, जिस वजह से थोड़ा स्ट्रेस या तनाव रहने की संभावनाएं भी जीवन में रहेंगी। अगर हम बात करें इनकी जीवन रेखा की, आप देखेंगे इनकी जीवन रेखा काफ़ी अच्छी लंबाई में है। जीवन रेखा का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज लंबी रहेगी। लगभग 75 से लेकर 80 के बीच में एज रहने की संभावनाएं इनकी लाइफ लाइन इंडिकेट करती हुई नजर आ रही है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनका जो वीनस का एरिया है आपको काफ़ी उभरा हुआ नजर आएगा। शुक्र पर्वत अगर इस तरह से उठ रहा हो तो जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिलती हैं, हर तरह की लग्जरीज को ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में एंजॉय कर पाता है। इस माउंट के ऊपर ऐसी आड़ी रेखाएं, जो बारीक रेखाएं आप देख पाएंगे शुक्र पर्वत के ऊपर काफी अधिक मात्रा में नजर आ रही हैं। ऐसी रेखाओं का होना अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं जिन लोगों के शुक्र पर्वत के ऊपर मौजूद होती हैं, इन रेखाओं की वजह से नेटिव को अपनी फैमिली लाइफ में डिस्टर्बेंस महसूस होती है। ऐसे व्यक्ति को अपने परिवार की तरफ से कुछ ना कुछ चिंताओं का सामना करना पड़ता है। इवन अपनी मैरिड लाइफ में भी थोड़ी डिस्टर्बेंस ऐसा व्यक्ति महसूस करता है। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो आप देखेंगे चंद्र का जो एरिया है, यह वाला एरिया आपको दबता हुआ नजर आएगा और साथ ही साथ चंद्र पर्वत के ऊपर आपको काफ़ी सारी इस तरह की आड़ी रेखाएं, बारीक रेखाएं नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना और चंद्र पर्वत का अंदर की तरफ दबना अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता। इस तरह का चंद्र पर्वत होने से नेटिव को एंग्जाइटी की दिक्कत जीवन में हो सकती है, बेचैनी की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही साथ ऐसी रेखाएं नेटिव को काफ़ी ट्रैवल भी करवाती हैं, काफ़ी शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल ऐसी रेखाओं की वजह से नेटिव के जीवन में होना संभावित है। दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।